ओम शांति। गुड मॉर्निंग। कैसा था कल का दिन? डिफरेंट थोड़ा सा? किस किस को याद रहा? क्या याद रहा वो तो पूछा ही नहीं। अच्छा ठीक है, आप ही बता दो क्या याद रहा कल सारा दिन? क्या याद रखना था सारा दिन? एट का जवाब प्यार से देना है। अच्छा, और परिस्थिति हमारे कंट्रोल में नहीं है। और क्या कंट्रोल में नहीं है? People are also not in our control. Wonderful. क्या कंट्रोल में है? वाह, देखो दो दिन में ही चेंज आने लग गया ना। और मन क्या करता है? सोचता है। अपने आप संकल्प आते हैं, अपने आप संकल्प आते हैं। अच्छा, लगता है ना अपने आप आते हैं। पता है क्यों लगता है अपने आप आते हैं? किस किस को लगता है अपने आप आते हैं? किस किस को ऐसा फील होता है कि अपने आप आते हैं? लगता है ना। वो इसलिए लगता है क्योंकि गलत सोचने का संस्कार पड़ गया है। जब कोई चीज़ हम बार बार करते हैं ना, तो वो एक ऑटो मोड में चली जाती है, और जब वो ऑटो मोड में चली जाती है तो पता नहीं चलता कि हम क्रिएट कर रहे हैं। वो इतना नेचुरल हो जाता है, वो कर्म हमारे लिए इतना नेचुरल हो जाता है कि वो जो सिचुएशन और रिस्पॉन्स के बीच का जो गैप होता है ना, वो हमें रियलाइज ही नहीं होता। करते तो हम ही क्रिएट हैं, लेकिन वो इतना फास्ट हो जाता है कि पता नहीं चलता। पर धीरे धीरे समझ के लेवल पर तो पता चल रहा है ना कि हमारे पास चॉइस है कि नहीं है, चॉइस है कि नहीं है। देखो, पहली चीज़ होगी रियलाइजेशन, ठीक है, सबसे पहली चीज़ होगी रियलाइजेशन। रियलाइजेशन का मतलब ये नहीं है कि ट्रांसफॉर्मेशन एकदम आ जाएगा। कल आपके साथ दिन में अगर दस बातें हुई होंगी तो हो सकता है एक में आप कर पाए हो और नौ में नहीं भी कर पाए हो, ऐसा भी तो होता है। ये भी हो रहा होगा कि आपकी इंटेलेक्ट कह रही है कि ऐसा करना चाहिए, राइट ये है, लेकिन हो नहीं रहा होगा। ऐसा किसके साथ हुआ कल, है ना? पर कम से कम मुझे रियलाइज तो हुआ ना कि राइट क्या है, रॉन्ग क्या है। अब रियलाइजेशन के बाद जो नेक्स्ट स्टेप होता है वो है डिटर्मिनेशन, दृढ़ता। माना कोई भी चीज़ को परफेक्ट करने के लिए, आज एक छोटा बच्चा होता है, आप उसको छोटी-छोटी चीज़ें सिखाते हो, लिखना पढ़ना सिखाते हो। जब आप उसको लिखना भी सिखाते हो तो वो पहले ए अल्फ़ाबेट से शुरू करते हो। जब आप उसको ए भी लिखवाते हो तो कैसे लिखाते हो?
आप उसका हाथ पकड़ते हो कि नहीं पकड़ते हो? हाथ पकड़ते हो और पूरा पेज क्या करते हो, उससे ए लिखवाते जाते हो। वो चीज़ आपके लिए करना कितना इजी है, उस बच्चे के लिए कितना डिफिकल्ट है। उस बच्चे के लिए इजी कब होगा? उस बच्चे के लिए इजी कब होगा? प्रैक्टिस। हर चीज़ पहले मुश्किल होती है, हर चीज़ प्रैक्टिस करते करते इजी हो जाती है। हम में से मेजॉरिटी को अच्छी बातें सुनना बहुत अच्छा लगता है। आप में से कई हैं जो ये कोर्स पहली बार नहीं कर रहे हैं, कई चेहरे तो मुझे पहचान में हैं। हम हर साल आते हैं, कोर्स करते हैं, फिर कोर्स पूरा होता है, फिर समय शुरू होता है किस चीज़ का? प्रैक्टिस का, वहाँ छूट जाती है। क्योंकि नई बातें सुनना हमें अच्छा लगता है, लेकिन सुनना और बनने के बीच में जो जो मेन चीज़ होती है वो है दृढ़ता। दृढ़ता से उस चीज़ को करते जाना, करते जाना, करते जाना और करते करते फिर वो परिवर्तन ऑटोमेटिकली दिखाई देगा। तो हम यहाँ पर सुनने के लिए, सिर्फ सुनने के लिए नहीं आए। सुनने के बाद कोई भी एक पॉइंट उठा करके उसके साथ क्या करना है? प्रैक्टिस करना है। प्रैक्टिस से आपको जो एक्सपीरियंस होगा उस एक्सपीरियंस की खुशी मिलेगी। अच्छी बातें सुनने में अच्छी लगती हैं, लेकिन उसकी खुशी बहुत टेम्प्ररी है। थोड़ा सा मैं आपने सुना आपको अच्छा लगेगा। अगर सुनने में कोई चीज़ इतनी अच्छी लगती है तो आप एक बार सोच कर देखें कि बनने में बनने में कितना उसका सुख मिलेगा। तो सुख मिलता है उस चीज़ का जब हम उसको अपनी life में लेकर के आते हैं। अभी ये तो क्लियर हो गया ना कि सिचुएशन लोग हमारे कंट्रोल में नहीं है, पक्का हो गया कि अभी भी किसी किसी को लगता है कि नहीं नहीं ये पॉसिबल नहीं है। एक लास्ट सिचुएशन लेकर के इसको कंप्लीट करें, एक बार और उसको रिवाइज करें। अच्छा, मान लो आज आप सब ऑफिस में जाते हैं, ठीक है, ऑफिस में आप पहुंचे, आपकी छोटी सी गलती के लिए जो बॉस था उसने आप सबको डांट दिया। आपकी गलती भी सेम थी, बॉस भी सेम था और जो डांट पड़ी सबको वो भी सेम थी, चाहे घर में मदर इन लॉ ने या बॉस से। जैसे हमें डांट पड़ी तो हम सबका जो रिएक्शन है वो सेम होगा कि अलग होगा? अलग अलग होगा। जैसे जैसे एक एक करके बॉस के ऑफिस से बाहर आएगा, उनके चेहरे देखते जाओ, सेम होंगे अलग होंगे? क्या फर्क होगा? क्या फर्क होगा? चेहरे देखते जाओ, हर एक के रिएक्शन में, रिस्पॉन्स में कोई डिफरेंस होगा कि सेम होगा? डिफरेंस होगा। क्या डिफरेंस होगा? कोई कैसे बाहर आएगा? गुस्से में आएगा, कोई नहीं, आप क्या करेगा वो नहीं बताओ, चेहरा कैसा होगा बस वो बताओ। अच्छा, कोई बहुत शांत होगा, कोई गुस्से में होगा, कोई डर में होगा, कोई हंस रहा होगा, हो सकता है ना कोई हंस रहा होगा, कोई टेंशन में होगा, कोई रो रहा होगा। अलग-अलग रिस्पॉन्स हैं कि नहीं है जब एक-एक करके बाहर आ रहा है। अब उसमें ऐसा भी हो सकता है कि अगर दो चार लोग गुस्से में आते हैं या दो चार लोग उदास आते हैं तो उसमें से कोई तो है जो वो अपना दर्द जो है वो एक दिन के लिए पकड़ के रखता है, और कोई ऐसा है जो वो दर्द पाँच दिन के लिए पकड़ के रखता है। ऐसे भी हो सकता है कि जो हमने क्रिएट किया है अंदर में वो कोई एक दिन के लिए पकड़ के रखता है, कोई पाँच दिन के लिए पकड़ के रखता है, ऐसा हो सकता है। अब आप एक दिन वाले को पूछने जाओगे क्या हुआ, चेहरा इतना उदास क्यों है, लटका हुआ क्यों है, वो क्या कहेगा? आंसर क्या देगा वो? मेरी गलती नहीं थी लेकिन बॉस ने डांटा, यही आंसर होगा कि नहीं होगा? वरना मेरी उदासी का कारण कौन है? बॉस। फिर आप पाँच दिन वाले के पास जाओ, उसको पूछो आपका चेहरा इतना उतरा हुआ क्यों है, वो क्या कहेगा? वो क्या कहेगा? सेम, बॉस ने डांटा। अब अगर बॉस ने डांटा और मेरे दर्द का कारण सामने वाले की डांट है, मेरे दर्द का कारण सामने वाले की डांट है, तो हम सबका दर्द सेम होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? फिर हर एक का दर्द अलग-अलग क्यों है? हर एक के क्या अलग-अलग है? हर एक की सोच अलग-अलग है। तो मेरे दर्द का कारण बॉस नहीं है। माना कोई हमें डांटता है तो उससे हमें दर्द नहीं होता, होता है नहीं होता? तो अभी फिर वहाँ पर दर्द सेम क्यों नहीं है?
Now we have learned ना कि हमें कैसे हम हमारे माइंड को
No, but I have to decide today this ना कि मेरे दर्द का कारण सामने वाला है कि मेरी दर्द का कारण मेरी सोच है। दोनों बातें बहुत अलग है। अगर मेरे दर्द का कारण सामने वाला है तो हम सारी एनर्जी किसको बदलने में लगाएँ? सामने वाले में। कितना पॉसिबल है? तो जो नॉट पॉसिबल है वहाँ पर अपनी सारी एनर्जी खर्च करके क्या मिलेगा? मेरे दर्द का कारण वो है कि मेरे दर्द का कारण मेरी सोच है। वो जो कर रहे हैं वो राइट रॉन्ग है, उसमें नहीं हम जा रहे। सामने वाला राइट है कि रॉन्ग है वो एक सेपरेट मैटर है, टोटली सेपरेट है। लेकिन अभी सामने वाला चाहे गलत है चाहे राइट है, मुझे जो अंदर एक्सपीरियंस हो रहा है वो उनके व्यवहार के कारण हो रहा है कि मेरी सोच के कारण हो रहा है? पक्का कि थोड़ा थोड़ा कच्चा कच्चा? ये जो जो हम बोलते जाएँगे ना वो सारा दिन करना भी तो पड़ेगा ना। उनके व्यवहार के कारण मेरी सोच नहीं क्रिएट हो रही।
उनके व्यवहार के कारण मेरी सोच नहीं क्रिएट हो रही। वो ठीक से व्यवहार करें तो मेरी सोच भी ठीक रहेगी। हाँ जी, सोच उनके पर डिपेंड हो जाएँगे ना, माना वो अगर ठीक से व्यवहार करेंगे तो हम अपने आप ही सही सोचेंगे। तो हमारी सोच का आधार उनका व्यवहार है। हाँ जी, ना जी, शायद कुछ तो बोलो। नो, उनका व्यवहार है कि नहीं है? किस किस को लगता है मेरी सोच का कारण उनका व्यवहार है ना? ठीक है, मेरे दर्द का कारण मेरी सोच है, लेकिन मेरी सोच का कारण उनका व्यवहार है, ऐसा राइट? वो हाथ खड़ा करे जिनको ऐसा लगता है। अच्छा ठीक है, अगर उनके व्यवहार के कारण, उनके बिहेवियर के कारण मेरी सोच है, तो उनका बिहेवियर तो सबके लिए सेम था, तो सबकी सोच फिर अलग-अलग क्यों है? फिर अलग-अलग क्यों है? एक बिलीफ सिस्टम ये वाला चेंज हो गया ना, एक बिलीफ सिस्टम, आप गुलामी के जीवन से निकलकर मालिक के जीवन जीना शुरू कर देंगे। अभी हमारी जीवन बहुत गुलामी की है, क्योंकि जो भी हम महसूस करते हैं हम उसका ब्लेम कहीं पर डालना चाहते हैं, इनकी वजह से, परिस्थिति की वजह से, मैं क्या करूं, उन्होंने बोला ही ऐसा, मैं क्या करूं, बात ही ऐसी थी, डिपेंडेंट है, ऐसा था, ऐसा था। तो हम कोई मालिक थोड़ी ना है। किसके मालिक? मन के मालिक नहीं है हम। अभी क्या है, मन के गुलाम। क्योंकि हम फटाफट रिस्पॉन्सिबिलिटी किसी भी चीज पर शिफ्ट कर देते हैं और बार-बार हम रियलाइज कर रहे हैं कि उनका व्यवहार हमारे कंट्रोल में नहीं है। अब होता क्या है, जिस समय वो कुछ ना कुछ बोल रहे हैं, सही नहीं बोल रहे हैं, गलत बोल रहे हैं, वहां से एनर्जी कौन सी आ रही है? नेगेटिव। हम उस नेगेटिव एनर्जी को फील नहीं करते हैं, हमें लगता है पर हम फील नहीं करते। जैसे हमने पहले के दिनों में भी बात करी, उनके शब्द ट्रिगर का काम करते हैं। एक कमेंट्री वहां से आ रही है जो हम सबके लिए सेम है, दूसरी कमेंट्री कहाँ चलनी शुरू होगी? कहाँ शुरू होगी? और वो कमेंट्री सबकी अलग-अलग होगी। और मेरी फीलिंग वो होगी जो मेरी यहाँ की कमेंट्री है, मेरी फीलिंग वो नहीं होगी जो वहां की कमेंट्री है। अब यहाँ की जो कमेंट्री चलेगी वो सबकी आपने कहा अलग-अलग होगी, होगा ऐसा कि नहीं? सेम होगी सबकी कि अलग-अलग होगी? कैसी चलती है वो अंदर की कमेंट्री, क्या चलती है? वहां से वो डांट रहे हैं, आपसे कोई काम ठीक से नहीं होता, आप समय पर नहीं आते, आपको कितना भी समझाओ ऐसे ऐसे, वो कमेंट्री ऐसे है, लेकिन वो वहां से आ रही है, वो उनके संस्कार है, डांटना उनका संस्कार है। अब मुझे मेरा पार्ट प्ले करना है। स्टेज है, हर एक्टर अपना अपना पार्ट प्ले कर रहा है, उन्होंने अपना पार्ट प्ले किया, इतना बढ़िया गुस्सा किया पूछो नहीं, पार्ट प्ले किया, मुझे उनके पार्ट को कॉपी नहीं करना है। मुझे किसका पार्ट बजाना है? मुझे अपना पार्ट बजाना है। मुझ, मेरे पास अपना पार्ट बजाने की पूरी चॉइस है। इनफैक्ट मैं सिर्फ अपने ही डायलॉग्स चूज कर सकता हूँ, सामने वाले के डायलॉग्स नहीं हम चूज कर सकते। वो अपनी स्क्रिप्ट लिख रहे हैं, हम किसकी स्क्रिप्ट लिख सकते हैं? अपनी। उनके कर्म से उनका भाग्य, ये लाइन लिखनी बहुत जरूरी है। उनके कर्म से उनका भाग्य, मेरे कर्म से, मेरे कर्म से मेरा भाग्य। उनके कर्म से मेरा भाग्य नहीं बनता है, किसी के भी कर्म से मेरा भाग्य नहीं बनता है। न्यूटन का थर्ड लॉ कौन सा है? Every action has equal and opposite reaction. उनके एक्शन का रिएक्शन उनको मिलेगा, जैसा बीज बोएँगे वैसा फल मिलेगा। उनके कर्म का फल उनको मिलेगा, उनके कर्म से उनका भाग्य। हमें उनके कर्म को कॉपी करने की जरूरत नहीं है। उनके कर्म से उनका भाग्य, मेरे कर्म से मेरा भाग्य। मेरे पास इस समय कंप्लीट चॉइस है कि मुझे कैसा कर्म करना है। अब आप डिसाइड करो कैसा कर्म करना है उस समय पर।